Welcome to Sourav Samajik all rounder channel. Sourav Samajik all rounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी नहीं दबाए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें।
तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पलक झपकते ही आपको याद हो जाएंगे।
चलिए आज मैं आप लोगों को इंटर फर्स्ट ईयर का फिर क्वेश्चन लेकर आया हूं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ये जो आप देख रहे हैं क्लास अलेवेंथ एग्जामिनेशन 2020 English core, ध्यान दीजिएगा English core है तो English core का ही एग्जाम दीजिएगा, अगर इलेक्टिव है तो इलेक्टिव। इंटर में दो इंग्लिश चलते हैं, एक कोर एक इलेक्टिव, ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आप पढ़ाई कर रहे हैं इलेक्टिव का और दे रहे हैं एग्जाम कोर का, दिक्कत में ना पड़ जाए, ठीक है। सारा का आपका वीडियो बना दिया जाएगा और आप सही ढंग से एग्जाम देकर आएंगे। खास करके ओ एम आर सीट पर अक्सर बच्चे गलती कर देते हैं, तो इसका भी वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में बनाया गया है, एक बार देख ले किस प्रकार भरा जाता है ओ एम आर सीट, ठीक है। तो ध्यान देना है। ये जो देख रहे हैं एक घंटा का पूछा जाएगा और 40 क्वेश्चन रहेंगे। ये सब आप जानते होंगे, पहले भी एग्जाम दे चुके होंगे क्लास टेंथ में, तो बोलने की ज़रूरत नहीं है। अपना नाम लिखे, रोल नंबर लिखे, रोल कोड लिखे, बड़ी अक्षर से लिखे। लेकिन ओ एम आर सीट पर अगर आप पहली बार एग्जाम दे, दे रहे हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है, नाम बड़ी अक्षर से भरना है, खास करके जो चार गोला जो रहेंगे उसको रंगना है। अगर रंगने में उलट फेर हो गया या खास करके रोल नंबर गलती हो गया तो आपको फिर से एग्ज़ाम देना पड़ेगा, वो भी अगले वर्ष इंतजार करना पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन देख रहे हैं 2020 का है, तो 2021 में एग्ज़ाम देने वाले या 2022 हो 23 हो कभी भी एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट ध्यान से देखेंगे, ताकि आप लोगों को पता होगा कि इंटर का फर्स्ट ईयर का Board Exam पहली बार नहीं, ये 2 से 3 साल हुआ होगा, 2 साल हो, हो रहा है जो अभी तक 2 वर्ष ही हुआ और इससे पहले नहीं होता था। तो Board Exam जो इंटर का हो रहा है ये आपके लिए अहम होने वाला है। तो कैसे देना है, आप बिल्कुल शांतिपूर्ण होकर दें, घबराने की कोई बात नहीं है। जिस प्रकार एग्जाम देते हैं आराम से एग्जाम देकर आना है और सभी प्रश्न लिखा हुआ है, सभी प्रश्न अनिवार्य है, यानी सभी प्रश्न का आंसर देना बहुत ज़रूरी है। प्रत्येक अंक पर एक अंक दिया जाएगा, ठीक है। तो ये English core का है और आप लोगों को बताऊंगा कि इंग्लिश इलेक्टिव यूट्यूब के माध्यम से आप लोगों को इस चैनल पर सारा जो देख रहे हैं सिर्फ क्वेश्चन ही है। तो क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी विषय का क्वेश्चन चाहिए, बीए हो, किसी भी वर्ष का और किसी भी क्लास का, तो आप हमें कमेंट करें, आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपको जो भी होगा लिंक दे दिया जाएगा। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, नहीं तो आप फिर पछताते पछताते रह जाइएगा और खोजते खोजते परेशान हो जाइएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। किस प्रकार पूछे जाएंगे, बिल्कुल आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी पहला एग्जाम है, पहली बार हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर रहेंगे, फर्स्ट नंबर में रहेंगे, read the following passage and answer the following question.
Following question from one to five. Child labour is, इसको हिंदी एक बार समझ लेना है और इसका अर्थ समझने के बाद जब इसका चिल्ड्रेन are इसका बारे में जब पूरी तरह से हिंदी समझ जाइएगा तो आपको आंसर क्वेश्चन देने में काफ़ी जवाब होंगे। तो मैं इसका आंसर का जो भी क्वेश्चन होगा, एक होगा, दो होगा, तीन होगा, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर ज़रूरत है तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो वीडियो बड़ा हो जाएंगे समझाने में, ठीक है, तो दिक्कत में पड़ जाएंगे। तो ये मत सोचिएगा कि इसी से क्वेश्चन सेम पूछ देंगे, ये कोई ज़रूरत ना है। आप लोगों को एक नमूना मैं बता रहा हूँ कि किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं Board Exam में, ठीक है, जो इंटर का इस बार एग्जाम दीजिएगा। तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, हिंदी कोर और English core में अक्सर बच्चे गलत एग्जाम देकर और गलत कोचिंग या इधर उधर पढ़ के चल जाते हैं और वे परेशानी में पड़ जाते हैं। तो आप अपना देख लें कि अगर English core लिए हैं तो कोर का ही तैयारी करें और तैयारी करें वो भी बाज़ार पर आप लोगों को पुस्तकें जो मिलेगी उससे सारा क्वेश्चन टच नहीं करेगा। तो बस आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस चैनल के माध्यम से आपको सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन टच हो जाएंगे और मिल जाएंगे। आपको सजेशन भी दिया जाएगा ताकि इस कोचिंग से जो चलते हैं, यानी कि कोचिंग भी चलते हैं, आप लोगों को कोचिंग के माध्यम से आप लोगों का नोट्स भी मिल जाएगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। चार नंबर का जो क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, ये सब सारा क्वेश्चन का नोट्स बता चुके हैं और पिछले दस वर्षों से कोचिंग चल रहा है ताकि किसी भी तरह की परेशानी ना हो। हर वर्ष एक्सपीरियंस पूरी तरह से बरकरार रहते हैं और जो सजेशन में दे दिया जाता है तो उससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं जाते हैं, ठीक है। शत परसेंट आप लोगों को पता होगा, जो जो स्टूडेंट होंगे पुराना तो वो सब जानते होंगे। सात नंबर का जो क्वेश्चन है, चार गो ऑप्शन रहेंगे। आठ नंबर का क्वेश्चन आप लोगों के सामने क्वेश्चन, ये आठ नौ नंबर का रहा, ये दस नंबर का रहा। Corona virus dash out in the city, out जो हुआ कहाँ से हुआ, कोरोना वायरस, ठीक है, ये सब भी दिया गया है। फर्स्ट है ग्यारह नंबर में भी पूछा गया, dash I dash to the temperate. चलिए ध्यान देना है, Kusum is related dash me, क्या भरेंगे, ये सब आप लोग ग्रामर पढ़े होंगे, भर, भर सकते हैं, ठीक है। Accident dash happen in crowd, should भरेंगे, कैन should must, ये सब आप भर चुक चुके होंगे, पहले एग्जाम में आप दिए होंगे तो ठीक है। चौदह नंबर का इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पंद्रह नंबर के आप क्वेश्चन देख रहे हैं, ठीक है। नहीं तो सारा का आंसर क्वेश्चन अगर हिंदी के साथ मैं समझाऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबे हो जाएंगे, जो स्टूडेंट नहीं देखते हैं। सिर्फ आप क्वेश्चन देख लें और आप आराम से अपना घर पर तैयारी करें, किताब खरीद लें बाज़ार पर। लेकिन मैं बता देता हूँ हंड्रेड परसेंट दावा के साथ कि जो भी किताब खरीद लें आपको सारा क्वेश्चन अवेलेबल नहीं होगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, उपलब्ध नहीं करा पाएंगे, इसलिए मैं आप लोगों को इसके माध्यम से सारा मैं क्वेश्चन जो भी एक नमूना मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये हुआ उन्नीस, ये हुआ बीस नंबर का क्वेश्चन, ये हुआ इक्कीस, ये बाईस, ये तेईस, ये चौबीस, ये पच्चीस नंबर का, छब्बीस नंबर का, ठीक है। इसी तरह के ये हुआ सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है, सत्ताईस नंबर का, अट्ठाईस, उनतीस नंबर का, तीस नंबर का हुआ, इकतीस नंबर का हुआ, बत्तीस नंबर का हुआ, Rangana had named his son dash was Albert, जो भी भराएगा आपको इस पर आंसर की जवाब नहीं देना है। इस पर ट्रिक भी एग्जाम में बोलेंगे कि टीचर लोग की नहीं लगाने बोलेंगे, ठीक है। जो भी ओ एम आर शीट पर भरें, उसके बाद ध्यान दीजिएगा, ये सब ध्यान देना है। छत्तीस, छत्तीस नंबर का क्वेश्चन है, ये सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, ये अड़तीस नंबर का क्वेश्चन है, ये उनचालीस, ये चालीस नंबर का क्वेश्चन है। जो भी आंसर क्वेश्चन के जवाब देना है आप अपना जो भी है ओ एम आर शीट पर सही सही लिखें। खास करके मैं एक बात ध्यान से सुने कि ओ एम आर शीट जो भरना है सही तरीका से भरें। आपको ओ एम आर शीट भरने का तरीका भी बता दिया जाएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उसके माध्यम से आप देख सकते हैं। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद हुआ तो लाइक कर दें, ताकि कोई भी वर्ष का और किसी भी क्लास का क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे।